Hello and welcome to Unacademy. क्या हालचाल है आपके, बता दो भाई, सुन पा रहे हो मुझे? देखते हैं एक बार। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो आप जानते हैं स्टूडेंट, अनअकैडमी आज इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा platform है। अगर आप अनअकैडमी को सब्सक्राइब करते हो तो मेरे साथ साथ, है ना, देखो कितनी बड़ी एक टीम है हमारे पास। We are best in segment, है ना, अपनी टक्कर का कोई नहीं है, तो ध्यान रखना। तो भूगोल लक्ष्य 2023 ये हमारा session चल रहा है। आज geomorphology Lecture नंबर 9 है और अगेन हमेशा की तरह वही बोलूंगा, नोट्स बनाते रहना और रिवीजन करते रहना। ये दो काम जो बच्चा करता जाएगा प्रीलिम्स और मेंस तक, अब उसका नैया पार है भाई। तो मेरा नाम है Naveen Tanwar, 8 year teaching experience है, 6 टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर हूँ, Geography से मास्टर्स, यूजीसी नेट जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूँ, online teaching experience more than 3000 hours है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है अनअकैडमी अंडरस्कोर Naveen Tanwar, इसी पे मेरी सभी क्लासेस के पीडीएफ, आने वाली क्लासेस का नोटिफिकेशन, जिस भी बच्चे को अनअकैडमी का Subscription लेना है, उससे पहले कोई भी डाउट है तो आप मुझे इधर मैसेज कर से करके कांटेक्ट कर सकते हैं। सेम आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अनअकैडमी ऐप पर, कम्युनिटी फीचर्स है, उधर भी आपका कोई भी डाउट हो आप मुझे मैसेज करो, आपको जवाब मिलेगा। अनअकैडमी का Subscription लेना है, आपके पास दो विकल्प है, या तो प्लस Subscription ले लो या आइकॉनिक ले लो। प्लस में भी वही बारह, अठारह, चौबीस, छत्तीस महीने का ले सकते हो, आइकॉनिक में बारह, अठारह, चौबीस, छत्तीस कोई भी लो। और फॉर एग्जाम्पल आपने अठारह महीने का प्लस Subscription लिया सिक्सटी सेवन थाउजेंड, मेरे रेफरल कोड NAVEEN1 के बाद ही आपको पड़ेगा सिक्सटी वन थाउजेंड के आसपास। सेम आइकॉनिक है, अठारह महीने वाला नाइन्टी फोर थाउजेंड के आसपास है और ये पड़ेगा आपको एटी फाइव थाउजेंड में अगर मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 अप्लाई करते हैं। लेकिन कभी-कभी अनअकैडमी आप लोगों के लिए जबरदस्त ऑफर लेके आता है और जबरदस्त बैच लेके आता है। उन्हीं ऑफर और बैच में से आज यानी कि आप देख सकते हैं एक जबरदस्त बैच लॉन्च हुआ है कल से, पंद्रह दिसंबर से। लक्ष्य बैच है ये उन बच्चों के लिए जो टारगेट किए हुए हैं 2024। पूरी जबरदस्त टीम है मेरे साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो लक्ष्य बैच की खास खूबी क्या है देख लो, पूरा सिलेबस के कवरेज होगा, टॉप एडुकेटर्स मिलेंगे, प्रीलिम्स और मेंस का टेस्ट सीरीज आपको फ्री मिलेगा और सबसे बड़ी बात जबरदस्त प्राइस ड्रॉप है। अब प्राइस ड्रॉप, अ, कितना हुआ है वो भी बात करेंगे। कुछ बच्चे ऐसे हैं सर हमें तो बाइलिंगुअल करना है, इंग्लिश हिंदी दोनों बताइए, तो एक आरंभ बैच आएगा बाईस दिसंबर से, इंडिया के टॉप एडुकेटर्स है इसमें भी। तो, अ, सोलह दिसंबर यानी कि आज रात बारह बजे से पहले क्या जबरदस्त ऑफर है, है ना। ऑफर यह है कि आपने अगर 18 महीने का अनअकैडमी का Subscription लिया तो 40% तक का प्राइस ड्रॉप है, 40% तक का। और ऊपर से अगर आपने मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 लगा दिया तो 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट और है। कैसे, ये देखो, आ, प्लस आपने जीएस लिया 67,825 वाला, 50,000 सीधा ही कर दिया, सीधा 50,000, 67,000 वाला। आइकॉनिक जीएस ले रहे हो 94,000 वाला, 65,000। ऊपर से अगर आपने मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 अप्लाई कर दिया, N A V double E N one, Naveen और वन के बीच में कोई गैप नहीं है, तो सेम आपको इस पे आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आपने कॉम्बो लेना है जिसमें ऑप्शनल भी तैयार करो तो 55,000 का है बेटा, मेरा कोड लगाओगे वापस से आपको 10% डिस्काउंट और। सेम आइकॉनिक 670,000 का है, मेरा रेफरल कोड लगाओगे 10% और डिस्काउंट मिल जाएगा। तो 40% तक का सेविंग है आपका, और मेरे रेफरल कोड से 10% एडिशनल सेविंग हो गई। और क्या चाहिए इससे ज्यादा, और क्या लोगे भाई। और 12 दिसंबर से जो बच्चों, कुछ बच्चे ऐसे हैं सर सब कुछ ठीक चल रहा है अपना यार, सी सेट में प्रॉब्लम है, तो सी सेट वाला बैच मात्र 8,999 में आप मेरे रेफरल कोड NAVEEN1 से इसको भी परचेज कर सकते हो। जो बच्चे एक बार के भी फीस नहीं दे सकते, ईएमआई का ऑप्शन है, लोन के जरिए Subscription ले सकते हैं। ये टेस्ट सीरीज भी है भाई, टेस्ट सीरीज मैं हमेशा ही कहता हूं, इससे सस्ता टेस्ट सीरीज और इससे अच्छा टेस्ट सीरीज तो नहीं मिलेगा। आप बाजार से टेस्ट लेके भी, मतलब आपने कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की, सिंपल दुकानदार से टेस्ट पेपर खरीद के लेके आओगे, 50 रुपए का एक टेस्ट देगा वो आपको, है ना, 50 रुपए का पेपर देगा वो, ठीक है, उसको आप अपने घर में लगाओगे, है ना। आपने 20 टेस्ट लगाए तो 1000 रुपए लग गए आपके, आपने 40 टेस्ट लगाए तो 2000 लग गए। अनअकैडमी आपको 55 से ज्यादा टेस्ट दे रहा है प्रीलिम्स तक, जिसमें 45 टेस्ट जीएस के है और 10 टेस्ट सी सेट के है। कितने रुपए में? मात्र 1999। करना क्या है, मेरे रेफरल कोड से आप इसको परचेज कर सकते हैं। और सेम आपका आईआरएमएस के लिए बैच शुरू हो रहे हैं 18 दिसंबर से, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो बात करते हैं geomorphology. कल हम पृथ्वी पर जो परिवर्तन लाने वाले जो कारकों की बात कर रहे थे, एक तरफ थे अंतर्जात बल और बहिर्जात बल। अंतर्जात बलों के अंदर हम देख रहे थे पटल विरूपणी बल और सडन फोर्सेस। पटल विरूपणी बल के अंदर हमने महादेश जनक बल और पर्वत निर्माणकारी बलों को देखा। फिर है हमारे सडन फोर्सेस, जिसके अंदर भूकंप, ज्वालामुखी कब आएगा, कैसे आएगा, किसी को नहीं पता, अचानक से आ सकता है। तो थोड़ा सा आज उसके बारे में डिस्कस करेंगे। प्रॉपर भूकंप, ज्वालामुखी और सुनामी के ऊपर मेरा अलग से ही लेक्चर आएगा, डिटेल में बात करेंगे। आज सिर्फ एक जनरल में आपको ओवरव्यू दे दूंगा। फिर हम जाएंगे बहिर्जात बलों पे। याद है ना कल वाला डायग्राम, ये वाला अंतर्जात बल और बहिर्जात बल, ये डायग्राम तो कल हमने ये कर लिया था, ठीक है।
ओके, तो आज हम इस वाले बल की बात करेंगे, बहिर्जात बल, जिसमें हम अनाच्छादन को पढ़ेंगे, क्या अनाच्छादन है, ये कैसे काम करता है, इसके बारे में भी बात करेंगे। ठीक है, सुन पा रहे हो आप मुझे? ओके, पीडीएफ मिलेगा भाई टेलीग्राम चैनल पे। पीडीएफ मिलने का एक ही तरीका है, टेलीग्राम। तो ये कल आपने देख लिया था पटल विरूपणी बल और आकस्मिक बल। तो पटल विरूपणी बल में दो थे, फिर महादेशजनक बल और पर्वत निर्माणकारी बल। महादेशजनक बल ऊपरमुखी थे, अधोमुखी थे। पर्वत निर्माणकारी बल दो तरह के थे, तनावमूलक थे और संपीड़नात्मक थे। फिर इनकी सब कैटेगरी हमने देख ली थी, फॉल्ट क्या है, फोल्ड क्या होते हैं, अभिनति अपनति कैसे हुआ, क्या हुआ, वो सब देख चुके थे हम। आकस्मिक संचलन आप जानते हो, आकस्मिक संचलन ये वाली बात कर रहे हैं हम, ये वाला अचानक से क्या आएगा, अचानक से या तो भूकंप आएगा या ज्वालामुखी आएगा। तो पृथ्वी के अंदर वही बल काम कर रहे हैं बेटा। आ, अंतर्जात शक्तियों का परिणाम है आपका भूकंप और ज्वालामुखी। तो प्रॉपर भूकंप और ज्वालामुखी पे अलग से दो session लगेंगे, भूकंप पे अलग session, ज्वालामुखी मुखी के ऊपर अलग session लगेंगे हमारे। तो उधर उस वाले session को हम कल, कल क्या है, सैटरडे, कल तो सी सेट होगा, मंडे वाले दिन हम भूकंप को और ज्वालामुखी को हाँ उधर देखेंगे। आज हम बात करेंगे इस बहिर्जात बलों की। ठीक है, अब मुद्दा आ गया सर बहिर्जात बल क्या है। सुनो बेटा, बहिर्जात बल क्या है। आप पृथ्वी के अंदर वाले सा, सारे बलों को हमने देख लिया, उनका मैकेनिज्म देख लिया। अब अब मुद्दा होता है, सपोज करो आ, ये आपका कोई माउंटेन है, ठीक है, या आप किसी प्लेट्यू के ऊपर हो। अब ये तो बन गया, किसने बनाया? अंतर्जात बलों ने, अंतर्जात बलों के द्वारा निर्मित हो चुके ये। अब लेकिन क्या है, एक्सटर्नल फोर्सेस काम करेंगे। एक्सटर्नल फोर्सेस में इस पे बाह्य बहुत सारे बल काम करेंगे। अब इस पर्वत का या इस पठार का, इसका भी क्या होना शुरू होगा, इस पे भी बाह्य शक्तियां काम करेगी। और बाह्य शक्तियां जब काम करेगी तो दो काम हो सकते हैं। कुछ शक्तियां ऐसी होगी कि ये अपने ही स्थान पे टूटने फूटने लगेगा। सपोज करो ये ये आपका कोई पठारी क्षेत्र है, ये अपने स्थान पे टूटना फूटना शुरू हो गया, ठीक है, विखंडन या वियोजन होना इसका शुरू हो गया। ओके, दूसरा तरीका यह है कि ये विखंडन और वियोजन हो गया, कोई आया और इसको अपने साथ लेके चला गया, इस विखंडित पदार्थ को अपने साथ या इस इन विखंडित कणों को अपने साथ लेके चला गया। तो जब बहिर्जात बल की हम बात करते हैं तो बेटा उसमें दो तरह के कार्य होते हैं, है ना, या दो तरह की क्रिया विधियां होगी।
कौन सी? एक होगी स्थैतिक और एक होगी गतिक। एक स्टैटिक होगी, एक डायनामिक। स्थैतिक का मतलब अपने ही स्थान पे टूट फूट रहा है, गतिक का मतलब ये टूट फूट वाला पदार्थ किसी के साथ निकल लिया। तो दो तरह के यहां पर जो क्रियाएं काम कर रही है, एक स्थैतिक और एक गतिक। याद रहेगा, स्थैतिक और गतिक। अब इस कंप्लीट स्थैतिक और गतिक जो क्रियाएं हैं, स्थैतिक क्रियाएं, सेकंड गतिक क्रियाएं, इन दोनों को हम एक साथ बोलते हैं अनाच्छादन, अनाच्छादन। ओके, अब इस अनाच्छादन जिसको इंग्लिश में बोलते हैं हम डेन्यूडेशन, डेन्यूडेशन, डेन्यूडेशन। अब ये, अब ये जो आपका डेन्यूडेशन है, इसमें क्या हुआ, कुछ तो है आपका स्थैतिक और कुछ क्रियाएं है गतिक। जो स्थैतिक वाली क्रियाएं हैं इनको हम बोलते हैं अपक्षय, वेदरिंग, और जो ये गतिक वाली जो क्रियाएं हैं इसको हम बोलते हैं अपरदन, इरोजन। ये बताओ, ये बात समझ में आई क्या या नहीं? मतलब अगर जो चट्टाने हैं, ये जो संरचनाएं हैं अपने ही स्थान पर टूटने फूटने लगे, है ना, तो उसको हम क्या बोलेंगे? स्थैतिक क्रियाओं के जरिए। और ये जो होता है इस प्रोसेस को हम क्या बोल रहे हैं? अपक्षय। अगर वो गतिक है, टूटे फूटे लेकिन उसको अपने साथ कोई बहा के ले गया, वो क्या है आपका अपरदन। अब बात आएगी ये अपक्षय कितने तरीके से होगा, वो अपने स्थानों पे टूटेगी फूटेगी कितने तरीके से। तो आज हम बात करेंगे इस पूरे अपक्षय वाले प्रोसेस की। ये अपक्षय क्या होता है, चट्टानें अपने स्थान पे कैसे टूटती फूटती है, क्या पूरी दुनिया में, पूरे ग्लोब पे विषुवत रेखा से लेके ध्रुवों तक, अगर अक्षांश की बात करें या सी लेवल से लेके हम माउंटेन की पीक तक, यानी कि हम एल्टीट्यूड की बात करें, तुंगता की बात करें, तो क्या सारी प्रक्रियाएं एक जैसे काम कर रही है या अलग-अलग तरीके से काम करती है? समझ में आया इतना? जल्दी से बताओ। और, और बेटा एक चीज और भी है, जो एजेंट है, एजेंट मतलब जिनकी वजह से ये अपक्षय या अपरदन हो रहा है, वो एजेंट कैसे काम करते हैं। मतलब जैसे हम मैं कहूं जल, बहता हुआ जल, तो वो अपरदन का रूप में भी काम करता है, जल का रोल इधर भी है और जल का रोल इधर भी है। फिर आप कहोगे सर जब जल दोनों जगह काम कर रहा है तो एक जगह जल का अपक्षय वाला रोल क्यों है और एक जगह जल का अपरदन वाला रोल कैसे हो सकता है? हम इस पे भी बात करेंगे। जैसे वायु की बात करें, वायु वायु अपरदन में भी रोल प्ले कर रही है, इधर वायु आपके अपक्षय में भी रोल प्ले कर रही है। समझ में आया? जल्दी से बता दो एक बार। ओके, अरे बहुत ही बढ़िया, अरे लाजवाब हो आप, आपका कोई इलाज नहीं, मतलब आपका कोई जवाब नहीं, सॉरी मैं कह रहा हूं आपका कोई इलाज नहीं, आपका कोई जवाब ही नहीं है। तो अब जब बात कर रहे हैं हम अपक्षय की बेटा, है ना, अपक्षय की, अपक्षय <laughs> हो जाता है कभी कभी, है ना, कभी कभी। तो अपक्षय बेटा दो फॉर्म में होता है, है ना। अपक्षय जो ये अपक्षय हमने बोला ये एक स्थैतिक क्रिया है, ये अपक्षय एक स्थैतिक क्रिया है, और जब ये स्थैतिक क्रिया है दो फॉर्म में होती है। स्थैतिक अपने ही स्थान पे टूट फूट रही है चट्टाने, एक तो होता है विघटन और एक होता है वियोजन। क्या है बेटा? विघटन और वियोजन, ठीक है। विघटन को इंग्लिश में बोलते हैं डिसइंटीग्रेशन, डिसइंटीग्रेशन, और सेकंड वाले को हम बोलते हैं डिकम्पोजिशन, डिकम्पोजिशन। अब आप बोलोगे सर ये क्या बोल दिया आपने, ये विघटन और ये वियोजन क्या क्या पढ़ा दिया आपने? तो कुछ नहीं पढ़ाया, सामान्य सी बात है। जो विघटन है ये भौतिक, ये भौतिक क्रिया है, और जो ये वियोजन है ये रासायनिक। आप बोलोगे सर समझ में नहीं आया, टूटना फूटना अपने ही स्थान पे कैसे, ये क्या हो रहा है? ये बिल्कुल ऐसे है बेटा, भौतिक कोई चट्टान है, कोई चट्टान है, तो वो चट्टान टूटना शुरू करती है। अगर उस टूटने के पीछे कोई फिजिकल प्रोसेस काम कर रहा है तो उस फिजिकल प्रोसेस जब काम करता है तो हम उसको बोलते हैं उसका डिसइंटीग्रेशन हो रहा है। और जब वो चट्टान अगर उसके पीछे कोई केमिकल रिएक्शन काम कर रही है और उसकी वजह से टूट रही फूट रही है तो वो क्या है? डिकम्पोजिशन। भाई अपने ही स्थान पे चट्टान टूटेगी कैसे? कुछ ना कुछ तो होगा। तो अगर वो फिजिकल फॉर्म में हो रहा है तो वो क्या है? फिजिकल प्रोसेस से हो रहा है तो वो डिसइंटीग्रेशन है, अगर केमिकल प्रोसेस से हो रहा है तो डिकम्पोजिशन है। एग्जाम्पल दूंगा, धीरे धीरे सब समझ में आएगा आपको। इतना क्लियर हुआ डिकम्पोजिशन और डिसइंटीग्रेशन। तो अपक्षय क्या है? एक स्टैटिक प्रोसेस है जो दो तरीके से होता है। इसके अंदर विघटन है और इसके अंदर वियोजन का रोल है। डिकम्पोजिशन जैसे मैं आपको बताना चाहता हूं, सपोज करो जैसे टेम्परेचर है बेटा, है ना, टेम्परेचर, कोई चट्टान है, ये सपोज करो कोई ये चट्टान है। अब जब टेम्परेचर इस पे, इसका हीट, इसका टेम्परेचर बढ़ाना शुरू करना बेटा, टेम्परेचर बढ़ाना शुरू करो तो टेम्परेचर होने बढ़ने से इसका एरिया एक्सपेंड होगा, होगा ना, एक्सपेंशन होगा इसका, सभी चट्टानों का नहीं, कुछ चट्टानों का एरिया एक्सपेंशन होगा उसका। और जैसे ही वो टेम्परेचर कम होगा तो वापस से श्रिंक करना शुरू करेगी, एक्सपेंशन श्रिंक, एक्सपेंशन श्रिंक। तो इस एक्सपेंशन और श्रिंक होने से ये क्या होगा, अपने स्थान पे टूटने फूटने लगेगा। या दूसरा तरीका ऐसा हो सकता है, ये चट्टान थी, इसके अंदर बेटा कोई क्रैक था, ये सपोज करो कोई क्रैक पड़ गया, क्रैक मतलब दरार। अब सपोज करो ये कोई ऐसे क्षेत्र में है कि बर्फ का क्षेत्र है, दिन में यहां पे क्या होती है, सूर्य प्रकाश पड़ता है तो वो पानी पिघल जाता है, जैसे ही रात को ठंड का टाइम होता है वो पानी जम जाता है। और आप जानते हो बर्फ का आयतन, मतलब जब बर्फ होता है उसका जल जब बर्फ के रूप में बदलता है तो उसका आयतन बढ़ जाता है। तो जब इसका आयतन बढ़ेगा तो वो थोड़ा सा प्रेशर डालेगा इस रॉक की दरार में पड़ने के बाद दाएं बाएं ये अपने आसपास के क्षेत्र पर क्या करेगा, प्रेशर डालेगा, तो ये अपने स्थान पे। अब ये प्रोसेस सैकड़ों सालों तक हो रहा है, ये हंड्रेड ईयर्स तक हो रहा है, ये थाउजेंड ईयर्स तक हो रहा है। ओके, तो चट्टाने, बड़ी बड़ी चट्टाने अपने ही स्थान पर टूट जाती है। कैसे? डिसइंटीग्रेट हो जा रही है। किस वजह से?
फिजिकल प्रोसेस की वजह से। सेम आप सपोज करो इस चट्टान में एक और तरीका, ये कोई चट्टान है, इस चट्टान के अंदर कोई कोई ऐसा खनिज है, ऐसा कोई मिनरल है, ऐसा कोई पदार्थ है कि अगर उसके साथ जल का एक सर्टेन टेम्परेचर पर, एक सर्टेन टेम्परेचर पर प्लस अगर इसको वाटर मिल जाए, जल मिल जाए, तो क्या करेगा, इसके साथ केमिकल रिएक्शन करना शुरू कर देगा। केमिकल रिएक्शंस, केमिस्ट्री तो पढ़ी होगी ना आपने। जल मिला, एक अप्रोप्रिएट टेम्परेचर मिला, तो इस अगर इस रॉक के अंदर कोई ऐसा मिनरल है जो उस जल के साथ केमिकल रिएक्शन करेगा, तो वो क्या करना शुरू करेगा, उस मिनरल को डिसॉल्व करना शुरू कर देगा। तो उस रॉक के अंदर जितना भी ये मिनरल या खनिज पदार्थ है वो उससे धीरे धीरे जल के साथ घुलित होके वो अलग होता जाएगा। दिस इज वियोजन। आई बात समझ में? जल्दी से बताओ। लोहे में जंग लगना है ना, लोहे में जंग क्यों लगता है बेटा? केमिकल। आप में भी जंग लग सकता है, है ना। कोई केमिकल रिएक्शन दिमाग में ऐसा पाल लिया आपने, है ना, कोई केमिकल लोचा हो गया, है ना। आप भी जवान हो, कुछ भी केमिकल लोचा हो सकता है, तो जंग तो किसी को भी लग सकता है। रासायनिक अभिक्रियाएं संपन्न हो सकती है। तो अब बात करते हैं, ये जब अपक्षय होगा, सुनो बेटा, जब ये अपक्षय है, इसके होने की कोई ना कोई तो कंडीशन होगी। अपक्षय के होने की कंडीशंस क्या है? अपक्षय के होने की कंडीशंस की बात करते हैं। कुछ चीजें जो लिखवा रहा हूं ये लिखते रहना बेटा, लास्ट ईयर वाले बैच में नहीं थी, है ना। लास्ट ईयर जब मैंने कर हर मैदान फतेह पढ़ाया था, उसमें ये सारी चीजें मैंने डिस्कस नहीं की थी, कुछ चीजें नहीं है, तो इसलिए मैं सभी बच्चों को बोलता हूं जिन्होंने पिछले साल मेरा बैच पढ़ लिया था, रिवीजन लेटेस्ट बैच से करना। हमेशा याद रखना बेटा, आप किसी भी टीचर से पढ़ रहे हो, सुनो एक बात ध्यान रखना, आप किसी भी टीचर से पढ़ रहे हो, अनअकैडमी पे या दुनिया में किसी भी टीचर से पढ़ रहे हो, हमारे नए नए बैच आते रहते हैं। सपोज करो मेरा बैच वन है, अभी आपने ये बैच वन था, सपोज करो ये मेरा दिसंबर में है, जनरल बात बता रहा हूं मैं। फिर मेरा एक आएगा बैच टू, ओके, फिर मेरा आएगा बैच थ्री, आते रहेंगे, मैं पढ़ाता रहूँगा, आते रहेंगे। सपोज करने आपने सबसे पहले दिसंबर 2022 वाला मेरा बैच ज्वाइन किया और आपको लगता है हमने पढ़ लिया, ठीक है, नोट्स मेकिंग कर ली, सब कुछ कर लिया, लेकिन एग्जाम से पहले कभी ना कभी तो रिवाइज करोगे। और अगर रिवीजन के लिए लेक्चर देखने हैं, कुछ बच्चे तो ऐसे है कि सर कंसेप्ट समझ में आ गया, अपने को कोई जरूरत नहीं है, लेकिन जब भी रिवीजन कर रहे हो, सपोज करो जो मेरा लेटेस्ट बैच है, सपोज करो ये जून 2023 में आता है, ये मान के चलो, तो रिवीजन आपको इस वाले बैच से करना है। तो रिवीजन हमेशा लेटेस्ट बैच से करेंगे, ये बात ध्यान रख लेना। किसी भी टीचर को पढ़ रहे हो, रिवीजन के लिए उनका लेटेस्ट बैच ही ज्वाइन करना चाहिए आप। ओके, ये बात ध्यान रखना सभी एडुकेटर्स के साथ बेटा, हर एडुकेटर कोशिश करता है कि अपनी हर क्लास में कुछ नया लेके आए। भाई मेरा तो यही प्रयास रहता है कि बच्चा आए तो उसको हर बार बैच में कुछ नया मिले, चाहे टेन परसेंट एक्स्ट्रा मिले, उसको लगे कि हाँ इस बार सर ने ये भाई ये चीजें कुछ नहीं कराई है। तो अब बात करते हैं, जब ये अपक्षय हो रहा है तो उस अपक्षय के लिए कोई ना कोई तो आइडियल कंडीशन होनी चाहिए। अपक्षय जो हम बात कर रहे हैं, इस वेदरिंग की बात कर रहे हैं, अपक्षय की बात कर रहे हैं, इसके लिए कौन सी दशाएँ होंगी? क्या आप ये बताओ, एक खुद ही चीज सोचो बेटा, क्या इस पृथ्वी पर जितनी भी रॉक्स है, है ना, ऐसा नहीं है कि सभी चट्टाने, देखो सभी चट्टाने एक ही प्रक्रिया से, एक ही प्रक्रिया से विघटित या वियोजित नहीं होती, विघटित या वियोजित नहीं होती, वियोजित नहीं होती। सब पे अलग अलग प्रोसेस काम करेंगे। किसी चट्टान पे डिसइंटीग्रेशन का टेम्परेचर रोल प्ले कर रहा है, किसी वाली चट्टान के ऊपर वाटर रोल प्ले कर रहा है, किसी पर केमिकल कंपोजिशन में कार्बोनेशन की मेथड काम कर रहा है, किसी पे ऑक्सीकरण, किसी पे रिडक्शन, ऑक्सीडेशन रिडक्शन काम कर रहा है, किसी पे हाइड्रेशन काम कर रहा है। यानी कि अलग अलग चट्टानों का उनकी संगठन कैसा है, उनकी संरचना कैसी है, उस पे डिपेंड करेगा कि उस पे विघटन होगा तो विघटन का कौन सा मेथड अप्लाई होगा, अगर वियोजन होगा तो वियोजन का कौन सा मेथड अप्लाई होगा। आ रही है बात समझ में? एक ही प्रोसेस से डिसइंटीग्रेट और डिकंपोज नहीं होगी, डिकंपोजिशन उनका नहीं होगा। तो पहला, तो डिकंपोजिशन के या विघटन के या अपक्षय के लिए जो आइडियल कंडीशंस कौन सी है, आइडियल कंडीशंस देखते हैं अपक्षय के लिए। अपक्षय की दशाएँ।
दशाओं में सबसे पहले जो, सबसे पहले है चट्टानों का संगठन, चट्टानों का संगठन व संरचना किससे बनी है, क्या है ना, कौन सा उसमें, कौन से उसमें खनिज है, है ना, उसके, उसके अंदर कौन से खनिज है, कौन से पदार्थ है, उसके अंदर संरचना की बात करें उसके अंदर संधियाँ है या नहीं है, ओके, या उसके अंदर स्तर यानी कि लेयर्स है या नहीं है, लेयर्स है या नहीं है, बहुत सारी चीजें मैटर करेगी। तो डिपेंड करेगा वो चट्टान, उस चट्टान का कंपोजिशन क्या है, उस चट्टान का स्ट्रक्चर क्या है। Okay okay, well done. दूसरा, वो जो चट्टान है या स्थल है वहाँ का ढाल कैसा है, डिपेंड करेगा स्लोप, स्लोप पे डिपेंड करेगा बेटा स्लोप। स्लोप का मतलब एक आपसे ही मैं पूछता हूँ, एक कंडीशन ए है, एक कंडीशन ए के अंदर स्लोप है ये, कोई चट्टान है उसका वो स्लोप ये है, ओके। एक कंडीशन बी है, कोई चट्टान है उसका स्लोप ये है, दिस इज, ये कोई चट्टान है उसका स्लोप ये है, और एक चट्टान का स्लोप ये है। आपको क्या लगता है कौन सी चट्टान का अपक्षय ज्यादा आसानी से होने की संभावना है, किस वाली का, इस ए वाली का या बी वाली का? क्या लगता है आपको? बी वाली का। ए, क्योंकि इधर बेटा ग्रेविटी काम करेगी, है ना, ये ढाल ज्यादा है, स्टीप स्लोप है, इधर गुरुत्वीय बल भी काम करेगा, थोड़ा सा कुछ होगा ये नीचे आएगा, नीचे वाली फिर होगी ये। अब इस वाली में क्या होगा, सिर्फ ऊपर वाली लेयर है, ये ऊपर वाली लेयर, फिर कोई एजेंट आएगा तब नीचे प्रभाव आएगा। इसमें क्या होगा, इसका डिसइंटीग्रेशन या डिकम्पोजिशन हुआ, अचानक से नीचे वाली लेयर उभर के बाहर आ जाएगी, उस पर फिर वो प्रोसेस काम करेगा। तो सेकंड पॉइंट रहेगा स्लोप। तो landforms को डेवलप करने में, है ना बेटा, सेम चीज याद रखना, अगर यूपीएससी आपसे वेदरिंग पूछे या पृथ्वी पर यह पूछे कि जो स्थलाकृतियाँ बनेगी, स्थलाकृतियाँ बनेगी और स्थलाकृतियों को निर्मित करने में अंतर्जात बलों के साथ साथ बहिर्जात बलों का भी रोल है, तो या तो वो स्थलाकृतियाँ पूछ ले या अपक्षय, अपरदन, ये, ये कुछ भी पूछे, आपको ये सारी चीजें कॉमन रहेगी। तो पहला है चट्टानों का कंपोजिशन एंड स्ट्रक्चर, सेकंड है स्लोप क्या है, थर्ड बड़ा महत्वपूर्ण है जलवायु।
क्लाइमेट, क्लाइमेट का क्या रोल है वहां पे? अब मैं कहूं भाई जल द्वारा उसका अपक्षय होना है, तो जल द्वारा तो तभी होगा ना जब जल होगा, और किसी क्षेत्र में जल है ही नहीं, तो जल नहीं है तो जल ना होने का मतलब क्या है? आपका जो केमिकल रिएक्शन है, रासायनिक जो आपकी प्रक्रियाएं है, अभिक्रियाएं है, केमिकल जो रिएक्शंस है वो नहीं होगी। उन केमिकल रिएक्शंस के लिए वाटर चाहिए आपको। तो जब आप मरुस्थल में होंगे, मरुस्थल डेजर्ट उष्ण क्षेत्र है, पानी है ही नहीं, तो उधर केमिकल प्रोसेस तो काम ही नहीं करेगा। उधर क्या काम करेगा? उधर आपका फिजिकल प्रोसेस काम करेगा, भौतिक प्रक्रियाएं काम करेगी। जहां पर जल नहीं है, जल है तो वहां पर रासायनिक अभिक्रिया होगी। और दूसरा सबसे बड़ी बात अगर मैं आपको कहूं, देखो एक ही सपोज करो इंडिया की बात कर लेते, इंडिया की बात कर लेते बेटा, इंडिया भारत मेरा है ना, तो इंडिया में हमारे अलग अलग साल भर में अलग अलग ऋतुएं होती है, शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु। चलो अब शीत ऋतु में जल नहीं है, शीत ऋतु में और ग्रीष्म ऋतु में जल नहीं है, वर्षा ऋतु में जल है। तो जब वर्षा वाला सीजन आएगा तब केमिकल रिएक्शंस काम करेंगे। तो सेम क्लाइमेटिक कंडीशन में अलग अलग सीजन में आपका अपक्षय और अप, मतलब जो अपक्षय का वो फिजिकल होगा या केमिकल होगा, ये क्लाइमेटिक कंडीशंस भी डिसाइड करेगी। तो जलवायु एक इंपॉर्टेंट फैक्टर रहेगा। और एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर वनस्पति या प्राणी मान लो या जीव मान लो कोई भी, फॉर एग्जांपल मैंने वनस्पति बोला। अब वनस्पति दोनों रोल प्ले करती है, है ना। ये कहते हैं ये वनस्पति अपक्षय का अवरोधक भी है प्लस कारक भी है। अरे सर ये क्या कह रहे हो आप, अवरोधक भी है कारक भी है, हम्म, समझ नहीं आया सर। यानी कि वनस्पति अपक्षय को रोके भी, रोकेगी भी और वनस्पति अपक्षय को कराएगी भी। ये ऐसा कैसे हो सकता है? सपोज करो जो पेड़ पौधे हैं, बड़े बड़े वृक्ष है, उनकी जो जड़ें हैं काफी डीप रूटेड होती है, तो वहां पे वो रॉक्स को बांध के रखती है, बांध के रखती है, इजीली उनको डिकम्पोज नहीं होने देगी या डिसइंटीग्रेट नहीं होने देगी। दूसरा, अब बड़ा वृक्ष है, बड़ा वृक्ष है तो क्या करेगा, छाया पैदा करेगा। छाया पैदा करेगा तो टेम्परेचर को बाधित करेगा। टेम्परेचर को बाधित करने का मतलब उस वृक्ष के छाया क्षेत्र में जितनी भी चट्टानें होगी उस पे ताप का प्रभाव कम होगा। तो क्या किया, अपक्षय के प्रोसेस को बाधित किया। लेकिन सपोज इन, इन पो, इन पेड़, पेड़ पौधों या वनस्पति की जड़ों में बहुत सारे जीव रहते हैं, वो क्या करते रहते हैं, धीरे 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 जो चट्टानों के जॉइंट्स हैं उनको तोड़ते रहते हैं। तो वो तोड़ेंगे तो वो क्या कर रहे हैं, तो वनस्पति रोक रही है, उन, उस वनस्पति के कारण वहां पे बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म और छोटे ऑर्गेनिज्म है वो पनप रहे हैं और वो उसको क्या कर रहे हैं, उधर अपक्षय में हेल्प कर रहे हैं। अलग एक और बात, जब कोई वनस्पति जब वो डिकम्पोज होगी, जब वो डिके होगी, वनस्पति के अंदर बहुत सारा केमिकल्स है, केमिकल कंपोजिशन है, जैसे ही वो वनस्पति डिके होगी उसके साथ अगर जल मिलता है तो बहुत सारे केमिकल्स रिलीज हो जाएंगे, तो वापस से वो क्या करेगी, अपक्षय में हेल्प करेगी। तो क्या कह रहे हैं, ये अवरोधक भी है और ये कारक भी है। आई बात समझ में? चलो, तो ओवरऑल मैंने आपको टॉपिक का एक ब्रीफ मैंने आपको इसको समराइज कर दिया। अब हम इस टॉपिक को पढ़ेंगे और इस टॉपिक की शुरुआत से पहले इस क्लास के प्रति आपका एक नैतिक दायित्व है, उसका निर्वहन कीजिए। जल्दी से क्लास के प्रति जो नैतिक दायित्व है उसका निर्वहन कीजिए, लाइक कीजिए क्लास को। हाँ भाई, बहुत कुछ है हमारे खजाने में, ऐसा नहीं है, बहुत कुछ है हमारे खजाने में, सब कुछ पढ़ाएंगे, लेकिन पढ़ाएंगे कब? जब क्लास को लाइक करोगे। ठीक है, कर दिया। अब आ जाते हैं बेटा, आ जाओ। अब अपक्षय और अपरदन, तो इन दोनों को देखो। अपक्षय क्या है? स्थैतिक है, और अपरदन क्या है? गतिक है। और अपक्षय और अपरदन इन दोनों को मिला के हमने क्या बोला था? अनाच्छादन, डेन्यूडेशन। तो अनाच्छादन के अंदर दोनों है, स्थैतिक भी है और गतिक भी है। अब बात करते हैं हम अपक्षय की। अपक्षय क्या है? चट्टानों का अपने ही स्थान पर आ, कमजोर होना, टूटना, विखंडित होना, इसको वेदरिंग बोलते हैं हम। ओके, तो जैसे ही चट्टान धरातल पर अनावृत होकर यानी कि एक्सपोज्ड हो जाती है, सपोज करो यही चट्टान अगर जमीन के अंदर 100 मीटर नीचे दबी होती, सपोज करो ये वाली चट्टान है भाई, ये जमीन के नीचे 100, 100 मीटर नीचे दबी होती, तब इसका आ, आसानी से इसका जो आ, भाई ये एक्सपोज्ड ही नहीं है तो कैसे डिकम्पोज या डिसइंटीग्रेट होगी। ये एक्सपोज हुई तो इस पे एजेंट काम करना शुरू करे। तो कहता है जैसे ही धरातल पर अनावृत होकर मौसमी प्रभावों से प्रभावित होती है तो ये अपक्षय शुरू हो जाता है। अगर ये ही चट्टान जमीन के अंदर जबी होती, नहीं करती काम इस पे अपक्षय, एक्सपोज्ड होना जरूरी है उसका। तो अपक्षय कितने तरह का होगा, कितने तरीके से? भौतिक और यांत्रिक अपक्षय और रासायनिक अपक्षय, डिकम्पोजिशन, डिसइंटीग्रेशन, और उसके बाद है बायोटिक, जीव वनस्पति या जीव जंतु भी रोल प्ले करेंगे। तो एक एक करके देखते हैं भौतिक अपक्षय क्या है। भौतिक अपक्षय यानी कि आप सोच रहे हो ना सर वो फिजिकल हो रहा है तो कैसे हो रहा है, तो उस फिजिकल वेदरिंग के पीछे बेटा काम करता है टेम्परेचर। टेम्परेचर दिन में गर्म एक्सपेंशन, रात को ठंडा श्रिंक। तो सूर्यताप द्वारा चट्टानों के अपक्षय का कार्य कहां पे? शुष्क, उष्ण और मरुस्थलीय प्रदेशों में ज्यादा है। चट्टानें अपने ही स्थान पर टूट जाती है, उसमें ऐसे क्रैक्स डेवलप मिलेंगे, आपको लगेगा किसने जाके छेनी हथौड़े मारे हैं, अरे कोई नहीं है यहाँ, कौन सा माझी आ गया भाई, जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं। ये अपने आप ही डिसइंटीग्रेट हो रही है टेम्परेचर के कारण। ओके, तो दिन में ज्यादा टेम्परेचर के कारण एक्सपेंशन हो जाता है और रात्रि के समय तापमान में कमी आने के कारण श्रिंक हो जाती है। तो इस प्रकार कभी खुशी कभी ओ, नहीं, कभी खुशी कभी गम नहीं, कभी फैल रहे हैं कभी सिकुड़ रहे हैं, तो तनाव उत्पन्न होता है, दरारें पड़ जाती है और चट्टानों के बड़े बड़े टुकड़े विघटित हो जाते हैं।
तो ये देखो बेटा, कभी भी ऐसा जाओगे डेजर्ट एरिया में, ड्राई एरिया में या पर्वतीय क्षेत्र में, वृष्टि छाया क्षेत्रों में। वृष्टि छाया जानते हो? ये माउंटेन है, वृष्टि छाया तो जानते हो ना बेटा, दिस इज माउंटेन। इस वाले स्लोप पे बरसात है, सब कुछ है, ये वाला ड्राई है, है ना, ये वाला ड्राई है। तो इधर वाले में भी जहां वर्षा का जल उपलब्ध नहीं है वहां पे आपको, मतलब पर्वतीय क्षेत्रों में भी, मरुस्थलीय क्षेत्रों में भी, बेसिकली उष्ण प्लस शुष्क क्षेत्रों में आपको ये एक्टिविटी देखने को मिलेगी। देखो बेटा कैसे क्रैक्स डेवलप हो गए, लेकिन आप, आपने क्या किया समझदार, आपने अपने घर के आंगन में एक बड़ा पत्थर ले जाके रख दिया और रोजाना ऑब्जर्व कर रहे हो, भाई तुम कहें एक्सपेंड और श्रिंक नहीं हो रहे, सर ने तो बताया था। तो ये काम बेटा ऐसा नहीं है कि एक दो घंटे का है, ये ये हजारों लाखों सालों का काम है, हजारों लाखों करोड़ों वर्ष, इतना आसानी से नहीं होता। Geography में कुछ भी है ना, particularly physical geography, human geography की बात नहीं कर रहे, पर्टिकुलरली physical geography में कुछ भी चीजें एक दो दिन ऐसे बड़े बड़े परिवर्तन देखने को दिनों में नहीं मिलेंगे, यहां हजारों लाखों करोड़ों साल लगते हैं। तो फिर आया पाला, है ना, पाला, यस पाला। तो क्या होगा बेटा, ये क्रैक है, चट्टान के अंदर ये क्रैक डेवलप हो गए। आ, आपका ऐसा क्षेत्र है, आ, दिन में टेम्परेचर थोड़ा हाई होता है तो इसमें पानी जल के रूप में उपलब्ध है, ये दिन में है जल के रूप में, दिन में जल के रूप में लिक्विड, ओके। और रात्रि के समय सेम, रात्रि के समय, रात्रि में क्या है, ये जल किस फॉर्म में है, ये सॉलिड फॉर्म में है। तो क्या करेगा, जैसे ही ये बर्फ में जमेगा, इसका जो वॉल्यूम है एक्सपेंड होगा, तो इसमें क्रैक्स डेवलप होंगे। तो उच्च अक्षांश में तो ये काम कहां होगा, ये कहां होगा? अरे भाई ये काम सहारनपुर में नहीं होगा, ना ये सोनीपत में होगा, ना ये भोपाल में, ना ये इंदौर में, ना ये पोरबंदर में, ना ये अहमदाबाद में। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा पर्वतीय क्षेत्रों में, ओके। तो ऊंचे अक्षांशों में जाओ या ऊंचे पर्वतीय क्षेत्रों में जाओ तो पाला चट्टानों को अपक्षयित करता है। दिन के समय चट्टान के दरारों में जल भर जाता है और रात के समय में टेम्परेचर कम हो जाने से वो जम जाता है।
हाँ, लखनऊ में भी नहीं होगा, लखनऊ में उधर भी नहीं होगा। तो अगेन फ्रॉस्ट, पाला, उधर सूर्यताप, तो जमने से उसका वॉल्यूम एक्सपेंड होगा, आयतन बढ़ेगा, क्षरण होगा, परिणाम स्वरूप आकार बढ़ता जाएगा। नेक्स्ट है दाब मुक्ति द्वारा विघटन। दाब मुक्ति, सर ये कौन सी मुक्ति आई है, हमें समझ ही नहीं आया। सपोज करो बेटा चट्टाने लेयर्ड फॉर्म में है, सपोज करो ये नीचे वाली ये एक्स रॉक है, है ना। अब इसके ऊपर एक और लेयर है वाई की, फिर जेड की, फिर ए की, फिर बी की, फिर सी की, है ना, X Y Z A B C. अभी ऊपर वाली लेयर्स का प्रेशर है नीचे वाली लेयर के ऊपर, ठीक है। लेयर का, ऊपर वाली लेयर का नीचे वाली लेयर पे प्रेशर है, टेम्परेचर ज्यादा है, लेकिन सपोज करो किसी वजह से ऊपर वाली रॉक्स हट जाए, ये ऊपर वाली लेयर हट जाएगी, तो ये एक्सपोज्ड हो जाएगी, एक्स वाली एक्सपोज्ड हो जाएगी, तो प्रेशर रिलीज जैसे होगा वो क्या हो जाएगा, अचानक से उसका भी डिसइंटीग्रेशन हो जाएगा, है ना। आप भी तो फूट पड़ोगे, अरे भाई आप पे भी तो यही सिचुएशन लागू हो रही है। ये आज आप हो, है ना, ये आज आप हो, आप में से कोई कैंडिडेट है मिस्टर एक्स या मिस एक्स, कोई भी मान लो, मिस्टर मिस कोई भी है, आज आप यहां हो प्रेशर में, यूपीएससी प्रीलिम्स है ना, यूपीएससी सीएसई, ये नीचे, इसके ऊपर है आपके घर वालों की उम्मीदें, आपके ख्वाब, आपका एक्स, आपका ए, आपका बी, ये सारे प्रेशर है, अभी दबे हुए हो। जिस दिन रिजल्ट आएगा ये सारे प्रेशर टूट जाएंगे और आप फूट पड़ोगे। ये लो, आप भी फूट पड़ोगे। तो दाब मुक्ति द्वारा विघटन, मतलब आंसुओं की फुवारें निकलेगी आपके अंदर से भी। फिर ये चौथा पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है बेटा, पाला भी हो गया, दाब मुक्ति भी हो गया। चौथा वाला पॉइंट देखो, वर्षा के जल द्वारा चट्टानों का टूटना। वर्षा सर जल है, जल अपने साथ बहा के नहीं लेके जाएगा क्या जल? एग्जाम्पल देता हूं, आप सभी कभी ना कभी तो गांव गए होंगे, है ना, कभी कभी आपके दिल में ख्याल आया होगा, ये लैंप होता है बेटा, गांव गांव में लैंप है, है ना, इधर आपने उसकी ज्वाला बत्ती जली है, ये लैंप की रोशनी में पढ़ाई करी होगी आप में से किसी कैंडिडेट ने, है ना, आप भी जल रहे होंगे, यूपीएससी सीएसई की तैयारी आपकी चल रही है।
देखा तो होगा लैंप आपने कभी, इस वाले का एग्जाम्पल दे रहा हूं बेटा, इस वाले का एग्जाम्पल, वर्षा के जल के द्वारा कैसे डिसइंटीग्रेशन होता है समझो। लालटेन, लैंप, कुछ भी बोल लो। अब ये चिमनी है, जब आप इसको जलाओगे गर्म हो जाएगी, हो जाएगी, और इसको बुझाओगे ठंडी हो जाएगी, गरम ठंडी गरम ठंडी, इस पे कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा। लेकिन जैसे ही ये चिमनी क्या है, गर्म हुई और कोई आके इस पे पानी की छींट मार दे, क्या होगा इसकी हालत? वैसे कुछ नहीं बिगड़ रहा था बेटा, देखो कुछ ये एग्जाम्पल दिया है मैंने, आपकी कुछ चट्टाने ऐसी होती है, टेम्परेचर का दिन में गर्म हो रात को ठंडा हो, उन पे कुछ फर्क नहीं पड़ना, लेकिन अगर वहां पे वर्षा की बूंदें मिल जाए उसको, ये जैसे ही गर्म हुआ और इस पे आके कुछ बरसात की बूंदें आके, वर्षा की बूंदें है ना, ये इस शीशे के ऊपर या कांच के ऊपर, तो ये अचानक से एकदम से क्या हो जाएगा, टूट जाएगी, छटक कर टूट जाएगी। सेम काम बेटा रॉक्स के साथ होता है, है ना। आया समझ में? अच्छा, बच्चा कह रहा है सर शीशे का था दिल मेरा। अच्छा, अब ये गाने चलेंगे आपके। इधर पत्थर नहीं है भाई, पत्थर था जमाना, इधर पानी की बात कर रहे हैं हम, शीशे के ऊपर पानी की बूंदे। चलिए, आया समझ में आपको ये? Is this clear? दाब मुक्ति के द्वारा, वर्षा के जल के द्वारा चट्टानों का टूट टूट कर बिखरना। नेक्स्ट चलते हैं अब केमिकल, केमिकल वेदरिंग है बेटा। अब केमिकल वेदरिंग देखो, सुनो बेटा, केमिकल रिएक्शंस के लिए जरूरी है बेटा जल, याद रखना जल जरूरी है। तो सीधी सी बात है, केमिकल वेदरिंग या रासायनिक अपक्षय कहां होगा? एक तो जल होगा, प्लस अगर उष्ण क्षेत्र होगा, उष्ण क्षेत्र है। और जो फिजिकल वेदरिंग थी, ये जो आपकी फिजिकल वाली वेदरिंग है, ये फिजिकल वाली, ये फिजिकल, इस फिजिकल के लिए, इसके लिए आपका ताप प्लस शुष्क क्षेत्र ज्यादा आइडियल है।
ओके, शुष्क क्षेत्र ज्यादा होगा। पानी मिलते ही टेम्परेचर बढ़ते ही केमिकल रिएक्शंस शुरू हो जाएगी। तो रासायनिक क्रिया के द्वारा चट्टानों के विघटन को रासायनिक अपक्षय है ना, डिकम्पोजिशन होगा इसके अंदर, डिकम्पोजिशन की बात करेंगे। अब आप सपोज करो, सुनो बेटा, आपके एटमॉस्फेयर में सुन लो, आपके एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन है आपके एटमॉस्फेयर में, यस। आप कहोगे आपके एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड है, यस। लेकिन अगर इस ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे इसको जल मिल जाए, जल और ऐड हो जाए, तो ये अपना नया ही खेल शुरू कर देंगे। तो यही बोला जाता है कि इनको जो ये रासायनिक अपक्षय है इसके लिए उष्ण तथा आर्द्र प्रदेश ज्यादा अप्रोप्रिएट होते हैं केमिकल वेदरिंग के लिए। तो रासायनिक अपक्षय कहां होगा? जहां पे उष्ण और आर्द्र क्षेत्र है, बहुत सारी गैसेस इसके अंदर अपना रोल प्ले करेगी। तो एक बार डिफरेंस देख लेते हैं, फिजिकल वेदरिंग और केमिकल के बीच में क्या डिफरेंस है। देखो बेटा, इसमें भौतिक बल काम कर रहे हैं, टेम्परेचर काम कर रहा है, प्रेशर काम कर रहा है, इसके अंदर पाला काम कर रहा है, इसमें रासायनिक क्रियाएं हो रही है, केमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं। सेकंड, इसके एजेंट है तापमान, पाला, दाब मुक्ति, वर्षा का जल। इधर कोई है, इधर ऐसे कोई भौतिक बल नहीं चाहिए इसको, तापमान, दाब, ए, ये कह रहा है कोई ये छोटी चीज है, अपन को नहीं चाहिए। अपने को टेम्परेचर दो, अपने को जल दो, एटमॉस्फेयर में बहुत सारा गैसेस है, हम खुद ही रिएक्शन कर लेंगे, अपने को ये ये दाब ताप कुछ नहीं चाहिए। ओके, तो रासायनिक अपक्षय में क्या क्या होता है? ऑक्सीकरण होता है, कार्बोनेशन होता है, उसके बाद जल योजन, विलयन, घोल, सारे प्रोसेस बताऊंगा मैं। इसमें चट्टानें एक साथ काफी गहराई तक प्रभावित हो सकती है, है ना, वो पूरी क्रैक डेवलप हुई थी, जल उसके अंदर गया जाके जमा, तो एक साथ काफी गहराई तक ये उसको डिसइंटीग्रेट कर सकता है। ये कहता है ये ये क्या करेगा, ये सरफेस वाला जो है ना, ऊपर वाली एक सरफेस, उससे केमिकल रिएक्शन हुआ, उसको अपक्षित किया, फिर और तो ये क्या हो रहा है, केवल सरफेस तक है, उतना डीप रूटेड इसका इंपैक्ट नहीं है। उसके बाद भौतिक अपक्षय में चट्टानों में उपस्थित मजबूत खनिज भी टूट जाते हैं, ये किसी को भी तोड़ सकता है। अब ये कह रहा है ये डिपेंड करेगा केमिकल रिएक्शंस के लिए उन चट्टानों का कंपोजिशन कैसा है, स्ट्रक्चर कैसा है, उस पर डिपेंड करेगा कि उसका होगा या नहीं होगा। सारी चट्टानों का केमिकल रासायनिक अपक्षय नहीं होगा। अब ये कहां होगा, ये शुष्क क्षेत्रों में या शीत क्षेत्रों में होगा, ये उष्ण और आर्द्र क्षेत्र में होगा।
क्लियर? तो अपक्षय, जो हम केमिकल अपक्षय, रासायनिक अपक्षय की बात कर रहे हैं, उसमें कार्बोनेशन, जलयोजन, ऑक्सीकरण और ये सारे प्रोसेस काम करने वाले हैं। एक एक करके देखते हैं कैसे। ये आप देखो, ये केमिकल रिएक्शंस ही हो रहे हैं बेटा। ये दिखाता हूं मैं आपको। पहले आया घोल या विलयन। घोल या विलयन मतलब जब कोई वस्तु जल या अम्ल में घुल जाती है तो घुलित तत्व, उसके अंदर के एलिमेंट्स, उसके अंदर के मिनरल्स घुल गए, तो जल जो घुल गए तत्वों के जल या अम्ल को हम क्या कहते हैं? घोल कहते हैं। तो इस प्रक्रिया में ठोस पदार्थों का घोल में मिलना सम्मिलित होता है और जल या अम्ल में खनिज की विलेयता पर निर्भर करता है। कोई सपोज करो कुछ ऐसी चीजें हैं, जैसे मैं कहूं सॉल्ट है बेटा, सॉल्ट इजीली आपके वाटर में डिसॉल्व हो गया। ओके, अगर किसी चट्टान के अंदर सॉल्ट कंटेंट ज्यादा है तो जल के साथ क्या होगा, मिक्स होगा, निकल लेगा। समझ गए? जैसे चूना है, चूना जानते हो ना, चूना वो पानी के साथ क्या है, घुलनशील है। तो अगर उस चूने वाली चट्टान पे जाके पानी लगेगा, वो चूना उसके साथ मिक्स हुआ और जल के साथ वो घुल जाएगा। तो यही कह रहा है, ये डिपेंड करेगा क्या उसके अंदर जो मिनरल है वो घुलनशील है या नहीं। घुलनशील है तो घुल जाएगा, नहीं तो है ऐसा का ऐसा ही रहेगा। नेक्स्ट देखो, तो ये देखो बेटा, ये कोई रॉक थी, देखो बेटा कितनी बड़ी चट्टान थी। ये जो आपको दिख रहा है ना, ये हॉल्स हो गए, ये ए, यहां जहां जहां पे वो ऐसे ऐसे मिनरल्स थे, ऐसे एलिमेंट्स थे जो जल में घुल सकते थे, वो सब घुल के निकल गए, बाकी रह गए। नजर आ रहा है आपको ये ये सब रासायनिक अपक्षय है बेटा। ठीक है, तो जल के संपर्क में आने से अनेक ठोस पदार्थ विघटित हो जाते हैं और जल में निलंबन के रूप में उसमें सस्पेंडेड फॉर्म में निकल लेते हैं। ये सब जो आकृतियां है, ये ये सब अपक्षय है, वो भी कौन सा, रासायनिक। ये देख ये देख सकते हैं सब का सब रासायनिक, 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 रासायनिक अपक्षय के एग्जाम्पल देख सकते हैं आप।
लेकिन बेटा एक चीज और भी ध्यान रखना, एक चीज है, हाँ देखो कुछ काम लकीर के फकीर नहीं बनना, ऐसा नहीं है कि इन रॉक्स पे सिर्फ केमिकल रिएक्शंस ही होंगे, किसी रॉक्स पे दोनों प्रोसेस भी काम कर सकते हैं। उस रॉक पे आपका भौतिक अपक्षय भी काम कर सकता है, सेम रॉक पे आपका केमिकल अपक्षय भी काम कर सकता है। भाई इसके अंदर अगर ऐसे मिनरल्स है जो जल के अंदर घुलनशील है तो घुल के चले जाएंगे, जो नहीं है वो वैसे के वैसे ही रहेंगे। तो इसका मतलब ये नहीं कि कोई रॉक है तो उस पर कोई सिंगल फैक्टर ही काम करेगा या सिंगल एजेंट काम करेगा, मल्टीपल एजेंट और मल्टीपल प्रोसेस काम कर सकते हैं। आई बात समझ में? जल्दी से बताइए, दिस इज क्लियर? जल्दी से जवाब दीजिए, जल्दी से। अरे बच्चा बोलिए, क्लास के बाद में कुछ क्वेश्चन भी पूछने वाला हूं, थोड़ा समझ के संभल के रहना बरखुदार, है ना। चलो क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे, अभी तो क्लियर क्लियर कर रहे हो, ऑल क्लियर, ओके। फिर है कार्बोनेशन। कार्बोनेशन और बाइकार्बोनेट की खनिजों से प्रतिक्रिया करके कार्बोनेशन होता है, है ना, मिनरल से रिएक्शन होगा, तो इससे भी फेल्सफर और कार्बोनेट जैसे खनिजों को पृथक करने में सहायक है ये प्रोसेस। ये देख लो बेटा, बहुत सारे स्थानों पे सपोज करो ये चूना पत्थर की चट्टाने हैं, अगर यहां पे जल जल दिख रहा है ना बहता हुआ, अरे भाई देखो जल नहीं नजर आ रहा, ये ये लाइम, ये चूना पत्थर की चट्टाने हैं, जल इसके साथ यहां पे जल होगा, जल का योजन होगा, केमिकल रिएक्शंस होंगे, इनका डिकम्पोजिशन होना तय है। अरे देख लो भाई, ये देखो नहीं दिख रहा, इधर से नहीं दिखेगा, इधर से दिखेगा, ये सब हिलता हुआ दिख रहा है ना।
फिर जल योजन है ना, जल, जल योजन यानी कि जल का योजन, जल का रासायनिक योग है, किसी खनिज के साथ उसके साथ जाके जल क्या हो गया, मिक्स हो गया, और उस रॉक ने उस जल को एब्जॉर्ब कर लिया। अब ज्यादा खा लिया भाई, ज्यादा खाने के बाद फूल गया। सेम ही इसकी बात है, रॉक्स थी वाटर को एब्जॉर्ब कर सकती थी, एब्जॉर्ब करके फूल गई, है ना। और इससे क्या होगा, जल धारण करके ये रॉक्स विस्तारित हो जाती है और ये विस्तार पदार्थ के आयतन अथवा शैल में वृद्धि का कारण बनता है। कैसा रहा? तो यहाँ पे देखो बेटा, ये जल योजन हो गया। फिर है ऑक्सीडेशन और रिडक्शन। जो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हो रिएक्शन ऑक्सीडेशन, जो एब्सेंस में हो वो रिडक्शन है। एट नाइन्थ स्टैंडर्ड में केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा। तो अपक्षय में ऑक्सीकरण का, ऑक्सीकरण का तात्पर्य ऑक्साइड या हाइड्रोक्साइड के निर्माण हेतु खनिज और ऑक्सीजन का क्या हो गया, आपस में संयोग। ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हो रहा है तो ऑक्सी, ऑक्सीडेशन कहां होगा, जहां वायुमंडल और ऑक्सीजन है ना युक्त जल मिल जाएगा। This is oxidation. तो इस प्रक्रिया से लोहा, मैग्नीज, गंधक ये सारे शामिल होते हैं। तो लोहधारक, बायोटाइट, ओलिवाइन, पायरोक्सिन जैसे बहुत सारे खनिजों को, जिन भी रॉक्स के अंदर ये सारे मिनरल्स है और ऑक्सीजन की प्रेजेंस में और वाटर के साथ रिएक्शन करके आपको ये सारी चीजें नजर आएगी। ये सब सेम रिडक्शन है, है ना, ऑक्सीजन के अभाव में, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में जब ये होता है उसको रिडक्शन बोलते हैं। तो ऑक्सी, ऑक्सीकरण और रिडक्शन की प्रोसेस हो गई आपकी। फिर बायोलॉजिकल वेदरिंग होगी। मैंने बोला वनस्पति दोनों काम कर रही है बेटा, वनस्पति बाधक भी है और वनस्पति कारक भी है। सेम ऐसे बहुत सारे जीव जंतु है, जैसे चींटियां, छोटे छोटे जीव है, ये क्या करते हैं, चट्टानों में होल कर दिया, ये देखो होल कर दिया, छिद्र बना दिए, आवास कर रहे हैं। तो इससे भी क्या हुआ, जीव जंतु भूपटल पे लाखों प्रकार के जीव जंतु है, निवास के लिए चट्टानों में बिल बना लेते हैं। इससे दुर्बल होकर विखंडित हो जाती है चट्टाने। ये देख लो, उसके साथ बहुत सारी, जैसे सपोज करो इस पे वेजिटेशन आ गई बेटा, धीरे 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 घास है या छोटे छोटे इस पे प्लांट आ जाएंगे, तो ये भी इसको डिसइंटीग्रेट करना शुरू कर देगी, तोड़ना शुरू कर देगी। कई पेड़ पौधे चट्टानों की दरारों में उग जाते हैं और जैसे जैसे वो ग्रो करेंगे चट्टानों की दरारों पर दबाव डालेंगे और उनको तोड़ डालेंगे।
बहुत सारे, ये देखो, ये ये बिल में रहने वाले जीव है, बिलकारी जीव है बेटा, है ना। ये पेड़ देखो इस चट्टान के अंदर ग्रो हो गया तो धीरे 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 जैसे बड़ा हुआ इसने प्रेशर डालना शुरू किया, इसको ब्रेक कर दिया। ओके, यहां पे देखो तो बहुत सारे जीव जंतु और वनस्पति बेटा दोनों ही है। वनस्पति दोनों रोल प्ले करेगी, बाधक भी है और कारक भी है, दोनों का रोल प्ले करने वाली है वो। आगे पूछू क्वेश्चन, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, सोच समझ के जवाब देना, सोच समझ के। पहला, अपक्षय के कारक कौन कौन से हैं? ताप, जल, वायु, प्राणी। विकल्प ए एक व दो, विकल्प बी एक दो व तीन, विकल्प सी एक दो व चार और विकल्प डी एक दो तीन व चार। सोच लेना, सोच लेना, अच्छे से सोच समझ के जवाब देना, अच्छे से सोच समझ के जवाब देना, जल्दी से।
ऑल। अच्छा, बच्चे जवाब दे रहे हैं कि ऑल है। आपने जवाब दिया कि ऑल। हा हा हा, yes you all are right. ये भी, ये भी, ये भी, ये भी। लेकिन याद रखना बेटा, एक चीज याद रखना, इस जल के साथ और इस वायु के साथ एक कंडीशन है, ये कंडीशन है, अगर जल बहता हुआ जल है, सुनो, जल, जल के साथ कंडीशन क्या है, कंडीशन, कंडीशन, जल केवल उस रूप में ही अपक्षय के एजेंट के रूप में काम करेगा अगर वो उसके स्थान पर तोड़ने में मदद करता है। लेकिन अगर जल उन अपक्षयित चट्टानों को, विखंडित चट्टानों को अपने साथ लेके चलता है, साथ लेकर परिवहित होता है, तब नहीं है, तब नहीं होगा। जल है लेकिन अगर वो परिवहित रूप में, तब नहीं है। सेम वायु है लेकिन वायु अगर उसको अपने साथ लेके, अपक्षयित पदार्थ को साथ लेके चलने लगेगी, तब वो एजेंट के रूप में काम नहीं करेगी। अगर उन्होंने वहीं का वहीं, याद रखना अपक्षय के लिए कंडीशन है, जहां है वहीं का वहीं डिसइंटीग्रेट और डिकंपोज होना जरूरी है। एक और नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन, यदि कोई क्षेत्र पूर्ण रूप से बर्फ से ढका या हिमाच्छादित है, तब कौन सा अपक्षय प्रभावी होगा? पहला ए रासायनिक, बी भौतिक और सी, चल दो ही दे दिए आपको सी में, बताओ जवाब कौन सा है?
बच्चों का जवाब आ रहा है भौतिक। पक्का बता रहे हैं बी। ऐ मेरे वतन के लोगों जरा याद करो वो कंसेप्ट, मैंने क्या समझाया था तुमको कि रॉक्स का एक्सपोज्ड होना जरूरी है, एक्सपोज्ड होना जरूरी है। और अगर वो बर्फ से पूर्णतः आच्छादित है, वो एक्सपोज्ड ही नहीं है, तो ना तो ये काम करेगा ना ये काम करेगा। बताओ अभी, ठीक है। <laughs> कोई बात नहीं। हाँ तो सब कुछ तुम्हारे हिसाब से थोड़ी ना करूंगा। अगर मैं ऑप्शन डाल देता, यहां पे ऑप्शन में डाल देता ए प्लस बी दोनों, और डी डाल देता न ए न ही बी, तब तो आप बहुत होशियार हो जाते। आप में से कोई ना कोई बच्चा डी ऑप्शन लगा ही देता, क्योंकि कोई ना कोई आप में से ऐसा खिलाड़ी है जो बोलेगा सब ए बी सी लगा रहे हैं, मैं डी लगाऊंगा, चाहे उसको आता हो या ना आता हो, लेकिन उसको डी लगाना है। ओके, तो बोथ आर रॉन्ग, ये बात ध्यान रखना बेटा, है ना।
चले आगे, आगे चलते हैं यहां से। तो अब बात करते हैं अपक्षय का सिग्निफिकेंस क्या है। अपक्षय होता है तो इससे हमें फायदा क्या है बेटा? जो आज आपकी मिट्टी बनी है ना, मिट्टी, मिट्टी, यस मिट्टी जिसमें खेती होती है, फूड प्रोडक्शन होता है, फूड सिक्योरिटी इंश्योर हो रही है, उस मृदा के निर्माण में इस अपक्षय ने हेल्प किया है। क्योंकि चट्टानों को अपने स्थान पे तोड़ा फोड़ा, नदियां, या तो नदियां क्या करेगी या पवन करेगी उड़ा के ले जाएगी, या वहीं पे उसने फर्टाइल सॉइल का निर्माण किया। छोटे छोटे टुकड़ों में चट्टानों को तोड़ते हैं तो न केवल आप एक सरफेस दिया बल्कि मृदा निर्माण का मार्ग प्रशस्त किया, और जो अपरदन है, वृहद संचलन है, उन सब के लिए रेस्पॉन्सिबल है अपक्षय। सेकंड, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है बेटा। सेकंड, आज आप ये देखो जो आपके बिग बिग ट्रीज है, है ना, बड़े बड़े पेड़ है बेटा, बड़े बड़े पेड़ होने के लिए सॉइल की डेप्थ होना जरूरी है, और उस सॉइल की डेप्थ को इंक्रीज करने में इसका हेल्प है। या इस प्रकृति में आपको जो जैव विविधता, जो बायोमास देखने को मिल रहा है, उसमें भी अपक्षय का रोल है। वन है या जो आपकी प्रवाह है उसकी जो गहराई क्या है। तीसरा, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत सारे मिनरल्स मिलते हैं इससे आपको, ओके, बहुत सारे अयस्क को प्राप्ति में लोहा, मैग्नीज, एल्यूमिनियम, तांबा, अयस्क, इनके समृद्धिकरण और इनके संकेंद्रण में ये हेल्प करता है। तो दिस इज अपक्षय। तो आज का session यही समाप्त करते हैं। आज सुबह नौ बजे से अनअकैडमी प्लस पर एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी का कोर्स शुरू हो चुका है। जबरदस्त तरीके से कंप्लीट सिलेबस यहाँ पे आपका होगा एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी का। तो जिन बच्चों ने सब्सक्राइब नहीं किया और अनअकैडमी का Subscription लेना है तो आप NAVEEN1 कोड लगाना, 40% ऑफ चल रहा है, मेरा रेफरल कोड लगाओगे 10% एडिशनल मिलेगा। और सबसे बड़ी बात, आपको क्या करना है, कैसे करना है, ये बताने, समझाने और आपसे मेहनत कराने का पूरी जिम्मेदारी फिर मेरी हो जाएगी। तो करना क्या होगा, आप सीधे मेरे कॉन्टेक्ट में आ जाओगे, NAVEEN1 रेफरल कोड आपको अप्लाई करना है। ऑप्शनल भी पढ़ सकते हैं आप, Geography ऑप्शनल अगर आपको पढ़ना है भूगोल हिंदी माध्यम में, तो मेरा कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है, आप पेपर वन प्लस पेपर टू दोनों देख सकते हैं। रेफरल कोड NAVEEN1 लगाना होगा। उसके साथ ही इंटरनल सिक्योरिटी का कोर्स हमारा अवेलेबल है, ये अगेन आप एक नवंबर से शुरू हुआ था, एंड हो चुका अभी, फिर से आइए आप कोर्स देख सकते हैं मेरे साथ। उसके साथ ही साथ ये मेरे कोर्सेज है बेटा, जो अनअकैडमी ऐप पर आप जाके अगर Subscription लेते हैं, अनअकैडमी प्लस Subscription लेते हैं, तो geography optional, ethics, internal security, environment and ecology और ये Geography जीएस, ये सारे कोर्स आपको मेरी प्रोफाइल पे दिख जाएंगे, आप ये सब मुझसे पढ़ सकते हैं। करना क्या है, बस NAVEEN1 रेफरल कोड इस्तेमाल करना है। जो बच्चे लोन के जरिए एडमिशन ले रहे हैं, लोन टीम को साफ साफ रटा देना बेटा, दृश्यम कर देना कि नवीन तंवर सर का NAVEEN1 रेफरल कोड लगाना है और कोई कोड लगाना ही नहीं है, मतलब अगर आपको मेरा कोड लगाना है तो।
तो art of answer writing, essay writing, ये मेरी स्पेशल क्लास इंग्लिश कंपलसरी पे क्लासेस है, फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। कुछ और फ्री क्लासेस है, आपदा प्रबंधन, निबंध लेखन, नैतिकता की अदालत, ये अनअकैडमी ऐप पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप चाहिए देखिए। उसके साथ ही 18 दिसंबर यानी कि परसों सुबह 11 बजे कॉम्बैट होगा, अल्ट्रा कॉम्बैट। रैंक वन को मैकबुक एयर, टू को आईपैड, थ्री को सैमसंग मोबाइल मिलेगा। आ, उसके साथ ही हजार बच्चों को यहाँ पे अमेजॉन गिफ्ट वाउचर मिलेंगे और जिनकी टॉप रैंक आएगी 90% स्कॉलरशिप मिलेगी उनको। और उसके साथ ही कल हमारा एलसीएम और एचसीएफ पार्ट टू होगा बेटा, एलसीएम और एचसीएफ पार्ट टू एप्लीकेशन वाला पार्ट करेंगे, जबरदस्त सेशन होने वाला है कल वाला, उसमें आप जरूर अवेलेबल रहना। और ये जो जिन बच्चों की 2022 में इंटरव्यू कॉल हुई है उनके लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोग्राम है हमारा, the last mile UPSC CSE, pre def और डेफ एनालिसिस है, online classes, current affair state wise analysis है, mock interviews, performance evaluation, feedback, आप प्रीवियस टॉपर्स और ब्यूरोक्रेट्स के साथ इंटरेक्शन है। ये सब प्रोफेसर्स, ब्यूरोक्रेट्स, एडुकेटर्स, ये पैनलिस्ट है इंटरव्यू के। तो कल मिलेंगे दोपहर दो बजे और कल सुबह नौ बजे एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी की प्लस कोर्स में और दोपहर दो बजे ज्योग्राफी के लक्ष्य बैच में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। ओ कल ज्योग्राफी नहीं है भाई, कल सी सेट है, सी सेट में मिलेंगे LCM HCF. Bye bye, take care.